नो यहरोन, ना सिर्फ एक शब नहीं, अपने आप में एक पूरा वाक्य है, यहरोन, इसे किसी तरक, स्पष्ट करन, एक्स्प्रेनेशन या व्याख्या की शुरूरत नहीं होती, ना का मतलब, ना ही होता है वंदे बात्रम साथियो, साथियो यह आज का विशह है अपार आएडी के बारे में, अपार आएडी के बारे में मैंने परसो जो है एक आर्टी आई का हवाला दिया था, हमारे एक मित्र ने आर्टी आई डाली जिसमें यह इस पश्ट रूप से उस आटी आई में बताया गया आपार आडी बनाना जो है बिना मतापिता की सहमती के नहीं होगा दोसरा यह अनिवारे नहीं है और अगर आप ना बनावना चाहें तो आपकी एकछापी निर्भर करता है या आपकी सहमती नहीं है तो आपार आडी बनाना बिलकुल अनिवारे नहीं है और इसके कारण किसी भी प्रकार के स्कूल, चाह सरकारी हो प्राइवेट हो, वो स्कूल इसके लिए जबरदस्ती नहीं कर सकता, और यदि आप सहमती दे देते हैं, तो सहमती वापस लेने का भी आपका अधिकार है, आप पोलेंगे अपार आइडी है क्या, अपार आइडी का जो जो चीजे बच्चों को स्कूल के द्वारा दी जानी चाहिए, वो सब चीजे जो है, आपके बच्चे का अकाउंट ऑन-लाइन रखा जाएगा, जिसमें डिजी लॉकर में, वो सब चीजे सुरक्षित रखी जाएंगी, जिसमें उसके सेर्टिफिकेट्स होएं, उसकी अकैडमिक एच्विमेंट्स रही, क्या-क्या उसने, कोई मान लिजे, कोई एच्विमेंट्स उसकी है, खेल कुद में कैसा है, स्कूल में, हर चीज़ का जो डेटा है, वो ऑन-लाइन रखा जाएगा, जिसको एकसस कहीं से भी किया जा सकता है, तो बच्चे के जो फाइदा लेकिन इसके नुकसान को गिनाएगा, यह नुकसान को गिनाने के लिए हम बात करें, जिसमें कई लोगों को जब मैंने कल यह आटी आई डाली, कि भई आपको यह इदी स्कूल आपका जबरस्ती कर रहा है, तो आप यह आटी आई उनको दिखाईए, आप आर आईडी के ल रहा हूँ, जो नहीं जानते हैं, उनको दोश नहीं देता, उनको मैं दोश नहीं देता कि हम जब किसले चार पाँच वर्शों से जब हम आप लोगों के भले के लिए आपको जागिलत करते आ रहे हैं, तो आपको मन में पहली बात यह प्रश्न आना也 नहीं चाहिए, कि यह हम आपको ये कह रहे हैं कि ये विशय जो है आपके बच्चों के लिए नुकसान दायक हो सकता है तो आप में से जादा लोगों के मन में यही आता है कि आप लोगों ने ठेका लिया हुआ है हर बात का विरोध करने का बिना बाद कि आप लोग विरोध करते हैं तो भाई हमारे सहमत ही दीजिये लेकिन उसके बावजूद इतने वर्षों तक और आप लोग अब धन्यवाद भी करते हो कि जब महामारी के समय आप सबको हमने जागरित किया और जिन लोगों ने उसको नहीं लिया आज वो धन्यवाद करते हैं कि हमने आपकी वज़े से उन ना लेने के कार आपको जागरित कर रहे हैं तो उसका कोई कारण है अब आपके मन में प्रशन उठ रहा है हम यह नहीं का प्रशन मत करिए लेकिन हम हमारी इंटेंशन पर कभी संधे मत करिए यह मत सोचे कि हम जानमुझ कर विरोध कर रहे हैं इस बात का तो मैं आपको आदम उसके विशह म आनिवारे नहीं की जा रही उसका कारण क्या है आप लोगों ने समझ में आया कि अनिवारे क्यूं नहीं कर रहे हैं लोग तो मैं सबसे पहले आपको बात बता देता हूँ जिसमें एक जब भी ऐसा कोई नया नियम आता है जिसमें जैसे साइबर एक्ट जब तक नहीं आया जैसे उधारन के तरुपे देखिए कि जैसे माली जै जब गाड़िया नहीं थी यहाँ देश में भारत में गाड़िया नहीं हुआ करती थी और हंग्रेजों ने जब कानून वगरा बनाए हलंकि पूरी कहानी अलग किस प्रकार से कानून उन्होंने अपने लिए ही प्रयो प्रावधान नहीं है ठीक उसी प्रकार से अधार अकार जब बना तो उसके लिए मिस्यूज के समंद में और हर चीज़ के समंद में उसके क्या अथारिटी है अधार कार की कि ना वो मानने है कहां तक उन सब के बारे में नियम बनाए गए ठीक वैसे आप आराइडी के आधार कार मांगता है और कहता है कि यह जरूरी है ने तो आप भरत के नागरिक नहीं कहला होगे तो वो कानूनी रूप से वो गलत है कि आधार कार जो है आपकी citizenship का प्रूफ नहीं है बिल्कुल साफ साफ आधार एक्ट में लिखा हुआ है ठीक वैसे ही आपार आईडी जो 2023 यह अब ही अक्टिवेट नहीं हुआ है लेकिन यह पास हो गया है सब जगे से इसमें लगबग 21 पेज का यह एक्ट है इसमें कई सारी बात लिखई हुई है जिसमें बच्चों का सब्सक्रायी सब्सक्राइब भ्र प्रल्रश हon जो अधार अभी ये जैसे लागू नहीं वाए कानून लेकिन जब लागू हो जाएगा तो इसके अंतरगत अपर I-D का पूरा सेक्योरिटी जो लियम है वो अपर I-D इसके अंतरगत आएगी कि कल को अपर I-D का कोई मिस्यूज कर लेता है कुछ करता है तो उसका निवारन कि इस प्रकार से किया जाएगा वो इस कानून के तहट किया जाएगा तो यह जो डीपी डीपी एक्ट इसलिए जानना आपके लिए बहुत महत्वपून है यह 24 में लागू हो जाना था लेकिन अभी तक लागू क्यों नहीं हुआ उसका कारव मुझे नहीं पता है कि पूरा एक सायट होई कोई भी जो मतांगा डेटा पर सिद्रव देने के लिए यूज्ड कर रही है विफोर प्रॉसेसिंग एनी परस्ट डेप्रॉसेस करने से पहले किसी बच्चे का एक लाव फॉल जो गार्जिए है उसका वेरिफाइबल कंसेंट या पेरन्ट का लेना जरूरी Just ये साफ साफ इसमें लिखा हुआ है और सबंद हे जो नियम है इसके अंतरगत कल को जो एजय लिए जारा है कल को इसमें जो पूरे नियम दे गए जो भी डेटा एखटा कर रहा हैं उसकी जिम्मधारी होगी कि वह डेटा काई लीक नहीं तो अगर कल को लीक हो जाता है तो आप ये सरकार जैसे प्रिकास से टीके के अंदर हैंनों ने किया कि यदि आपको कुछ हो जाता है तो हमारी जिम्मेदारी मुआफ़जा देनी की नहीं है क्योंकि हमने आपको जबरस्ती नहीं की आपने लगवाई तो अगर कोई नुकसान हो रहा है तो आपको हो रहा है ठीक वैसे ही इसमें भी मातापिता की सहमती ली जा रही है कि कल की इस डेटा का मिस्यूज हो जाए यदि जो कि बहुत संभव ना है कि हो सकता है आज की डेटा में कुछ भी असंभव नहीं है यदि हो उप व्लैटी कर दिया है या आपके पस की और कर दिया है यह ये और आगे जो आगे पहसों हम नहीं कर दिया गया या और ऐसी जगह उपर जिसे for example कुछ universities आती हैं कोई private institutions जो है कोई विदेशी university आती है जिसको यह data यह लोग बेच दे या कोई illegal इस data को चुरा कर उनको फासवन कर दे कोई संभावना है लालच के मादम से हुआ चोरी के मादम से हुआ यह data यह आगए पासवन कर देता है तो वह data जो है इनके हां से डिलिट हो गया इन्होंने कह दिया कि हाँ आपने सहमती आपस ले ली तो कौन गरेंटी देगा कि वह data आगे गलत हाथों में नहीं चला गया है क्योंकि इसमें आपके बच्चे का पूरा पूरा बाइमेट्रिक्स भी होगा आपके बच्चे का डेट यह बड़ी प्रशानी है दूसरा यह जो कंसेंट ले रहे हैं और इस परकार के आईडी बन रही है ऐसी आईडी जैसे आप हेल्थ मिनिस्ट्री एक आईश्मान कार्ड बना रही है एक आधार कार्ड पहले बनी चुका है अब 14,900 क्रोड रुपए आप आर आईडी के पर ख इस इसको जूड़ कर बच्चे के आईड़्य कार्ड बना रही है एक आईड़ार कार्ट के अद्를 बनाने की बनाने की कार्या है तो ये भी एक बड़ी पॉब्लम है तो ये साइडी के बनाने के जुरूरत क्या है ये साइडी के बनाने के जुरूरत आप ध्यान से समझेगा इस बात को आगे चलकर कई ऐसी योजनाएं आहेंगी जिन योजनाओं के तहर जैसे Dickinson Polisy जब 2020 में आयी थी और से एज्जूकशन पॉलिसी में बहुत चोटे में लिखा गया एक नहीए एक जगए जबहुत छोटे में लिखा गया एक। पर ये क्या करेंगे कि कई परोटीन सेंस ईसके लिए मतापिता का कंसेंट देना पड़ता है कि एक बच्चे की शरीर में कुछ भी जा रहा है उसके मतापिता की सहमती जरूरी है तो 7 के लिए भी रहाने थेनी पडती है तो आपर आफ्ञार यह दि आपने सहहमती दे दिए ति उस आपार ID के अंतरगत ये सब से उधाय देने की छूट सरकार को मिल जाती है कि ये छूट के आप बिना पूछे माता पिता से वो कोई भी इस प्रकार की जो स्वास से समंदित कोई चीज जो उनके अनुसार बच्चे के फाइदे के लिए हैं हालांकि हैं ऐसा नहीं मानते क्यों काफी कई सारी उसके पीछे चीपी उहीं इंटेंशन होती हैं तो वह ये थाबित हो जाएगा कि माता पिता कि मर्जी की जरूत नहीं है एक आपार एड़ी बनाने के बाद उपनी मर्जी से दे सकते हैं यह बड़ा खतरना काम है, इसमेत और वी शर्छय है जसमें आपके बच्चे का स्कौर क्रेडिट स्कौर जिसके कहेंगे यह कौई और नाम हो सकता है कि यह कई दे दें। जिसमें बच्चे उसके अंदर जो performance है तो बच्चे है जो पढ़ाई में सेम जैसे एक जैसे नंबर लाते हैं और दोनों बच्चों का पढ़ाई में बहुत अच्छा दिमाग चलता है लेकिन एक बच्चा जो है वो खेल कुद में ज्यादा पार्ट लेता है और उसने सारे सुई भी सारी होता है अएक हैं चलती है कि मेरे श्र Savoy ज्यादा तो जो बच्चा लगाए होगा उसके मुकाबले नहीं लगवाए हैं उसके फ्रेंग जबावना कि वह बच्चा ढ़र बच्छे हैं लेकिन लिए कम है कि मैं मुझे में को भी लगवाना है और जब आप सहमती पत्र वापस लेंगे तो आप सिभ दस प्रकार के प्रशन किया जाएंगे कि आपने सहमती क्यों वापस ले रहे हो क्या कारण है आम यह लिखित में दो यह दो वो दो क्योंकि आज मैंने सुना है कई स्कूलों में तो अपार आड़ी बनाने के लिए बच्चों को प्रतारित किया जा रहा है माता पिता को प्रेशर दिया जा रहा है उनको धंकी दी जा रही है बच्चों को मारने पीटने के धंकी दी जा रही है ऐसा मैंने सुना है यह वेरिफा सेहमती देना माता-पिता के पास भेज दिया है तो वह सहमती देना ही पड़ी कि आपको यह कोई जबरदसी तो नहीं है तो मतलब है कि माता-पिता का इनफॉर्म्ड कंसेंट वह भी कि आप पूरी जानकारी दीजिए उसके बारे में प्लस माइनस क्या है उसके वह तब वह आउसाइन करने के योग्या है लेकिर आप लोग तो ऐसा नहीं कर रहे हैं तो यह जो क्रेडिट स्कॉर है यह बच्चे को जो है कल को और डिप्रेश नहीं हूँ या मुझे स्पोर्ट में पार्ट लेने के लिए मुझे टीका जरूरी कर दिया है तो हो सकता है कई प्रकार के बंदन आगे चल सकते स्कूल अपनी मर्दी से कुछ भी करते हैं तो आप यह समझे कि यह किस हद तक आगे जा सकता है खतरना ग्रूप से तो इसमें या आपको सबक सिखाने के लिए या कोई सरकारी तंतर का कोई व्यक्ति जो है आपके बड़ा अदिकारी है जिसके नुसार आपका जो कारे हैं वो इस प्रकार के हैं जो उनके नुसार राष्ट्य सुरक्षा या किसी भी कारण से वह साबित कर दें कि आप जो है गलत कामों सबक सिखाना है जिसमें सरकार को लगता है कि उनके हितों की सुरक्षा नहीं हो रही तो आपको गलत साबित करने के लिए आपके बच्चे के पूरा अकाउंट वो ब्लॉक कर देंगे तो आपके बच्चे का करियर भी चौपड हो सकता है तो इतनी ताकत जो है डिजिटल व मांगी जा रही है तो जरूरी नहीं कि आप सहमती दें आप पूरी जानकारी इसकी लीजिए मैं यह भी नहीं कहता है कि सहमती मत दीजिए लेकिन आपको जानकारी जो मैंने बताई यह दीव आपके मन में प्रश्र है तो मैं सहमती नहीं दूँगा मेरे बच्चों के लिए हमारी photograph को हर चीज को किसी भी प्रयोग से प्रयोग कर सकती है हालनकि अभी भी हमारा बहुत सार डेटा पढ़ा हुआ है लेकिन हम जानमुझकर बच्चों का डेटा तो नहीं देंगे जिसकी वज़ए से सरकार को हम यह अधिकार दे दें कि हमारे बच्चों के शरीर पे भी कुछ नहीं तुम पढ़ाया रहे हो अगला शर्थ पढ़ा रहे हो तो हमें फिर भी थोड़ा-बहुत सहन हो जाएगा लेकिन आप हमरे बच्चों के शरीर के साथ खिलवार करें इस शिक्षा नीति के बहाने क्या होगा कि आप जिसे शिक्षा का अधिकार है शिक्षा का अधिकार के नाम पर कई देशों में आज वो शिक्षा का अधिकार का आतंक चल रहा है आतंक कैसे बना दिया गया कि मालेजी से कल को ये नियम कानून मना दिया जाए कि Right to Education के अंदर कर यदि कोई मातवित अपने बच्चे को स्कूल नहीं भेज रहा है वो कहें कि मैं खुद ये पढ़ाना चाहता हूँ होम स्कूलिंग करना चाहता हूँ या मालेज़े गुरुकुल में पढ़ाना चाहता हूँ जो गुरुकुल किसी परकर का सेटिफिकेट नहीं देगा तो उनके नुसार तो बच्चे का Right to Education का हना नम कर रहे हैं तो ऐसे मातविताओ कि उपर कारेवाई करने की ये लोग धंकी दे सकते हैं और कहेंगे आपको कानूनी कारवाई के अगर नहीं करनी है तो अपने बच्चे को स्कूल में पढ़ाईए और पढ़ाने के लिए नियम ये करना पड़ेगा कि इसको सुही सारी लगानी पड़ेगी उसको अपार आईडी बनाना पड़ेगा तो ये भी एक बड़ी खतरनाक बात हो जाएगी तो आप एक तरह से उस राइट एडिकेशन के नाम पे आप कल को शिक्षा का आतंग भी लागू कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है इसमें और दूसरी बात है कि आपार आईडी के लिए निवारिक किया हुआ है कि आधार काड होना चाहिए तो वहीं सुप्रीम कोड की जो जज्जमेंट है आप उसका उलंगन कर रहे है साफ साफ की जब कहे दिया गया है कि आपार आधार आईडी आधार काड जो है वो सिडिजन्शिप का प्रूफ नहीं है और किसी भी वेक्ति को आधार काड के वजए से किसी भी मौलिक जो समयधानी का अधिकार हैं जो मौलिक अधिकार हमको दिये गए हैं मूल भूत्रा जो फंडमेल्ट राइट्स दिये गए हैं जिसके अंतरगत कानूनी उनको सजा हो सकती है तो यह अपनी ही बातों को कॉंट्रिक्टिट कर रहे हैं तो मैं कहता हूँ कि आप सभी लोग हम आपके बलाई के लिए ते दिनों से काम कर रहे हैं अपने मन में विवेक जगाई है मूर्खों की तरह हर बात को हम जब कुछ कहते हैं उसके उस संदेह दिश्टी से मत देखे यह देखे कि हम लोग असी नियत के साथ काम कर रहे है तो आप लोग जो डरते हैं कि हमारे बच्चे को कल को हम अगर अपार आइडी नहीं बनवाएंगे स्कूल वालों क्या गेंज आएंगे तो हमारे में तो लड़े की नेकी हिम्मत नहीं है उनके वोकल को हमारे बच्चे साथ दुर्वेवार करेंगे अरे आप उन लोगों के हाथों में आपके बच्चे के शरीर के साथ में कुछ भी डालने का दिकार उनको दे रहे हो उनको तो आपको उस सीचे डर नहीं लगता वो बिचारे बुरा वो स्कूल के प्रिंसिपल बुरा मान जाएंगे या स्कूल की टीचर बुरा मान जाएगी उसका बहुत द्यान है और कल को जिन लोगों इस डर से अपने बच्चों को सुई लगाई और सुई लगाने के करण को दुश्परभा हुए कई लोगों कई लोगों कई बच्चों के साथ और भी उससे गलत हुआ खतरनाक हो गया वो मातविता आज कि आप प्रिंसिपल और टीचर के गलत बुरा मानने का शोक मना रहे है क्या या अपने बच्चों का शोक मना रहे है तो आप लोग ये दूर दश्रिता की कमी के कारण ये शौट टम में किसी को बुरान लगे या आप में अंदर ही लड़ने की हिम्मत नह ग्यान से डर नहीं आना चाहिए तो ग्यान, knowledge, information के द्वारा आप एक सशक्त हदियार अपने हाथ पे रखिए और यदि स्कूल वाले जबरस्ति करते हैं तो जाकि उनको चुप चाप ये RTI दिखा दीजे जिसका लिंक में नीचे दे रहा हूं कि ये RTI के अंतरगत हमें ये आप जाकर कानूनी भाषा में समझा देंगे तो वो भी इतने मूर्ख नहीं हैं वो मूर्ख बनने के acting कर सकते हैं कि हमें कुछ नहीं पता हमारे को तो उपर से आदेश आया है हम तो करके रहेंगे आप में समझाईए आप दूसरे स्कूल में ले जाईए उनको ये भी कहने का अधिकार नहीं है शिक्षा के अधिकार के अंतरगत एक आधार या अपार आईडी के वज़े से आपके बच्चे को स्कूल में ना पढ़ने दिया जाए ये कानूनी रूप से अपराध है सुप्रीम कोट के जज्जमन का उलंगन है इसी लिए आप सब ही इस बात का नियं तरगन आपके पास हो, निकी दिमाग में क्या डाला जा रहा है उसका नियं तरगना आपके पास हो तो ही आपको बच्चे जो है वह सुद्रड बन पाएंगे, नहीं तो कोई कमी नहीं चोड़र रहे हैं कि आपके बच्चे और आप लोगों ने भी कमी नहीं चुड़ी हुई है उनके हाथों में मुबाइल पकड़ा कर दिन बर उनको बखवास दिखाने के लिए जो आप लोग प्रेरित करते हो आप लोगों नहीं कर रखी है तो कम से कम उसमें और भागीदार मत बनिए तो इतनी ही में बात आपको कहना चाहता हूं बाकि किस परकार का कोई प्रशन हो तो नीचे एमिल आडी दी हुई है उस एमिल आडी पर आप दी कोई प्रशन करेंगे तो मैं समय मिलने बार जरूर उतर दूँगा धन्यवाद वंदे मातरम